Hello students, last time Boojho के माइंड में क्वेश्चन आया था कि why weather changes so frequently, कि Weather में बार बार चेंजेस क्यों आते हैं, कि एक दिन के दौरान भी हम देखते हैं कि सुबह कैसा ही Weather है, दोपहर को कैसा हो जाता है, रात के टाइम, शाम के टाइम एकदम से क्लाउड भी आ जाते हैं कई बार और रेन आ जाती है। यानी Weather में फ्रिक्वेंटली यानी बार बार ऐसे चेंजेस देखने को हमें मिलते हैं। तो ऐसा क्यों है, इसका रीज़न क्या है? और इसी को क्वेश्चन को पहली ने दूसरी लैंग्वेज में पूछा है कि what is the source of weather in the first place, कि किसी प्लेस पर Weather के चेंज होने का सोर्स क्या है, कि Weather का सोर्स क्या चीज़ है। अगर आपने रीड किया हो चैप्टर को आगे तो आपको ज़रूर पता लगा होगा इसका आंसर कि all changes in the weather are caused by the sun, कि सभी चेंजेस स्टूडेंट सन की वजह से ही हो रहे हैं। इस ब्लू बॉक्स में इम्पोर्टेंट बात दी गई होती है, तो अल्टीमेट सोर्स भी सन है Weather का और चेंजेज भी सन की वजह से ही होते हैं। The sun is a huge sphere of hot gases at a very high temperature, कि सन के अंदर स्टूडेंट्स बहुत सी गैसेस का मिक्सचर है, बहुत ही हॉट गैसेज हैं, वेरी हाई टेम्परेचर है इसका। The distance of the sun from us is very large. Even the then the energy sent out by the sun is so huge, कि बहुत ही लार्ज एनर्जी निकलती है सन से जो हमारे तक पहुंच जाती है। इतनी लार्ज डिस्टेंस होने की वजह के बाद भी सन की एनर्जी को हम प्राप्त कर पाते हैं। It is the source of a all heat and light on the earth, क्योंकि सन ही स्टूडेंट्स हमारे अर्थ पर लाइट का सोर्स है, हीट का सोर्स है। So the sun is the primary source of energy that causes a changes in the weather. किसी की वजह से Weather में चेंज आते हैं। Energy absorbed and reflected by the earth surface, oceans and atmosphere play important roles in determining the weather at any place. कि स्टूडेंट जैसे ही सन की लाइट हमारी अर्थ पर आती है तो हमारी अर्थ पर जो ग्रीन पार्ट है यानी लैंड है, ओशियंस बने हुए हैं जो, उनका रिफ्लेक्शन वापस एटमॉस्फेयर में जाता है। इस वजह से Weather में चेंजेज आते हैं। If you live near the sea you would have realized that the weather at your place is different from that of a place in desert or near a mountain. कि स्टूडेंट जो कोस्टल एरियाज़ में रहते हैं, यानी सी के नियर जो लोग रहते हैं, उनको पता है कि वहाँ का Weather और डेजर्ट में रहने वाले लोगों के डेजर्ट में, डेजर्ट जो प्लेस है वहाँ के Weather से बिल्कुल दोनों का Weather डिफरेंट होता है। कोस्टल एरिया के नियर जो एयर है उसमें ह्यूमिडिटी ज़्यादा मिलेगी क्योंकि सी के नियर है। डेजर्ट में देखते हैं कि वहाँ पर वाटर की पहले ही कमी है तो वहाँ का जो Weather है ड्राई Weather होता है। माउंटेन पर जाएँगे तो वहाँ पर हमें कोल्ड Weather देखने को मिलेगा क्योंकि माउंटेन ऊंचाई पर होते हैं और वहाँ का सराउंडिंग कोल्ड हो जाता है। तो इस तरह से स्टूडेंट्स सन जो है सो सोर्स ऑफ एनर्जी है, एनर्जी का सोर्स है। What about the times of sunrise and sunset? कि सनराइज के टाइम और सनसेट के टाइम के बारे में आप क्या कह सकते हैं student? You know that the winter it becomes dark early and you do not get much time to play. Are the days shorter in winter than in summer? क्या आपने देखा है कि विंटर सीजन में जल्दी अंधेरा हो जाता है और आपको कई बार शाम को खेलने का टाइम भी नहीं मिल पाता? तो इसका मतलब क्या ये हुआ कि विंटर सीजन में समर सीजन की बजाय जो डेज हैं, दिन का टाइम है, वो क्या होता है, शॉर्टर होता है। क्या ऐसा आपने रियलाइज़ किया स्टूडेंट कभी? Yes. Try to find it you out yourself by completing the project given at the end of chapter. कि आप इस प्रोजेक्ट पर खुद भी काम कर सकते हैं, सनराइज़ का टाइम और सनसेट का टाइम पता लगा सकते हैं कि समर सीजन में क्या है और विंटर सीजन में वो कितना रह जाता है। इसके बाद स्टूडेंट्स पैराग्राफ 7.2 Climate. Climate के बारे में हम नेक्स्ट टाइम स्टडी करेंगे, आप इसे ज़रूर रीड कर लेना। और आज आपको क्या पता लगाना है कि अब समर सीजन जाने वाला है धीरे-धीरे, तो इस टाइम सनराइज़ का और सनसेट का टाइम क्या है, इसे आप Weather रिपोर्ट से भी पता लगा सकते हैं और गूगल पर भी इसे सर्च कर सकते हैं। Okay student, thank you.